नमस्कार दोस्तों, सारे प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को 9 अक्टूबर 2024 को पीडीएमएस एप्लीकेशन पर ड्राई रन करना है और वो समय रहेगा 12 बजे से लेकर के 2 बजे के बीच। ये है क्या? दरअसल पीडीएमएस एप्लीकेशन एक ऐसा एप्लीकेशन है जो झारखंड में होने वाले विधानसभा चुनाव में जितने भी तरह के डेटा हैं उसको मॉनिटर करने के लिए, उसको मैनेजमेंट करने के लिए चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर झारखंड की तरफ से एक एप्लीकेशन जारी हुआ है जिसमें सारे डेटा हमें उसी पर भेजने हैं। और इसके लिए ड्राई रन का जो है कल विकल्प रखा गया है, मतलब इसको कैंपेन के रूप में लेना है। सारे पीठासीन अधिकारियों को इसमें पार्टिसिपेट करना है एक अभियान के रूप में, ताकि यदि एक साथ झारखंड के सभी प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स यदि उसमें लॉगिन करते हैं और डाटा फीड करते हैं तो क्या ये एप्लीकेशन सक्सेसफुल जो है रन कर पाता है या नहीं कर पाता है। क्योंकि आना आने वाला जो चुनाव है वो 20 तारीख को हमारे बोकारो विधानसभा में होने वाला है। मैं खास करके यहाँ की बात कर रहा हूँ और अभी दो चरणों में चुनाव होने वाला है, तो पहला चरण में भी और दूसरा चरण में भी इसको लागू किया जाएगा। तो अभी मैं फ़िलहाल बात कर रहा हूँ 20 तारीख को ध्यान में रखते हुए। कल तारीख 9 अक्टूबर 2024 को समय 12 बजे दोपहर से लेकर के 2 बजे अपराह्न तक, 12 बजे अपराह्न से लेकर के 2 बजे अपराह्न तक ड्राई एंड रन का आ, कार्य चलेगा। सभी पीठासीन अधिकारियों को पीडीएमएस एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है प्ले स्टोर के माध्यम से अपने एंड्रॉयड मोबाइल में और उसमें लॉगिन करने है। लॉगिन करने का तरीका क्या है? लॉगिन करने का तरीका बहुत ही सिंपल है। अभी तो बूथ नंबर हमें अलॉट हुआ नहीं है, तो कैसे करेंगे? तो सबसे पहले आप लिखेंगे अपने विधानसभा की क्रम संख्या यानी कि एसी का नंबर, एसी असेंबली कंस्टिट्यूएंसी। इसके बाद लिखेंगे आप पीओ और फिर लिखेंगे अपना पार्टी नंबर। इसके बाद यूज़र आईडी ये हो गया। इसके बाद पासवर्ड जो लिखेंगे वो आप लिख देंगे एसी, ठीक है, एसी का नंबर यानी कि विधानसभा की क्रम संख्या, और उसके आगे लिख देंगे पार्टी नंबर। इस बार पीओ नहीं रहेगा तो यही पासवर्ड हो जाएगा। जब पोल डे होगा उस दिन आपका इसी तरह का यूज़र आईडी होगा, बट जो पासवर्ड होगा वो आपका रजिस्टर्ड पासवर्ड होगा। तो फिलहाल ड्राई रन जो कैंपेन है, ड्राई रन जो आ, कार्य किया जा रहा है 9 तारीख को 12 बजे से 2 बजे के बीच, इसमें इसी तरह यूज़र आईडी रहेगा और इसका पासवर्ड रहेगा। तो आइए मैं अपने मोबाइल स्क्रीन में भी ले जाकर के इसके, इसको दिखाता हूँ आपको। याद रखिए आपको समय 12 बजे दोपहर से लेकर के 2 बजे अपराह्न तक इसमें काम करना है। जब आप उसमें एंटर कर जाएंगे, लॉगिन कर जाएंगे, तो आपके सामने वहाँ ऑप्शंस खुलेंगे और ऑप्शन जो है वो एक एक ऑप्शन जो है वो आता जाएगा हर 15 मिनट में और आपको वो डेटा फीड करते जाना है। समझ गए? आ, कुछ भी जो है, मान लीजिए आप दो तीन डेटा जो है वो तो आपका यस और नो में रहेगा, जैसे कि क्या आपने मॉक पोल शुरू कर लिया तो यस, क्या आपने सीआरसी कर लिया तो यस, क्या आपने आ, पोल स्टार्ट कर दिया 7 बजे, तो यस, ठीक है। अब 9 बजे कितना पोल हुआ, तो ये एक एक जो स्टेप है वो हर 15 मिनट में खुलता जाएगा। तो इसको हम लोग ट्राई करेंगे, कोशिश करेंगे और हम लोगों का टारगेट है कि 100% झारखंड के जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स हैं इसमें लॉगिन करें और डाटा जो है 12 बजे से 2 बजे के बीच अपराह्न में इसमें फीड करें, ताकि इसकी सक्सेसफुल ढंग से टेस्टिंग हो सके कि यह जो एप्लीकेशन है वह लोड जो है वह सह पाता है या नहीं, ताकि सक्सेसफुली हम लोग पोल डे को इसमें अपना डाटा मॉनिटर कर सकें, मैनेजमेंट कर सकें, अपना फीड कर सकें। तो सीधे चलते हैं, आइए मोबाइल के स्क्रीन पर, ताकि आप देख सकें कैसे डाउनलोड करें, इसको इंस्टॉल करें अपने मोबाइल में, कैसे इसमें लॉगिन करें। फिलहाल आपको डाउनलोड करना और लॉगिन करना मैं दिखाता हूँ यूज़र आईडी और फिलहाल का पासवर्ड इस्तेमाल करके। चलिए दोस्तों, ध्यान से देखें कि ये है हमारे मोबाइल का स्क्रीन और यहाँ पे देखिए दिख रहा है आपको प्ले स्टोर। इस पर टैप कर दें, आ जाएं सर्च बटन पे, क्लिक करें, फिर आप ऊपर आ जाएं यहाँ पे सर्च बार में और यहाँ पे टाइप करें पीडीएमएस। क्या टाइप करें? पीडीएमएस। झारखंड भी लिख सकते हैं, नहीं भी लिख सकते हैं, सिर्फ पीडीएमएस देखिए हमने लिखा और इसको सर्च किया। सर्च करने पर डायरेक्ट नहीं आता है, इसलिए आप पीडीएमएस झारखंड जरूर लिखें। ट्राई करके मैंने दिखाया आपको, झारखंड लिख दिया। अब सर्च करें, इतना करेंगे तो आपको सबसे टॉप में ये दिखेगा, ठीक है। ये देखिए यहाँ ओपन दिख रहा है, क्योंकि मैंने इंस्टॉल किया हुआ है। इस जगह पे आपका इंस्टॉल का ऑप्शन आएगा, तो आपको क्लिक करना है। इंस्टॉल जब हो जाए, एक बार अलाउ मांगेगा, अनुमति मांगेगा, अनुमति आप दे दें, फिर आप इसको ओपन करें। जैसे ओपन करेंगे ये कुछ इस तरह का खुलेगा, थोड़ा सा पेशेंस रखें। फिर यहाँ लॉगिन बटन आ जाता है, लॉगिन पर टैप करें। इसका चूँकि आप प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं तो प्रिजाइडिंग ऑफिसर के रूप में आपको यहाँ पे टैप करना है। टैप करें। अब जो यूज़र आईडी मैं अपने मामले में आपको बता रहा हूँ, मैं प्रिजाइडिंग ऑफिसर हूँ, तो यहाँ पे क्या टाइप करेंगे, अपना मेरा मेरा जो पढ़ने वाला है, जैसे हमारा पार्टी नंबर जो है वो है थ्री फाइव, ठीक है, सॉरी थ्री सिक्स है, तो हमने थ्री सिक्स लिख दिया शुरू में। यही है हमारे असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी की क्रम संख्या, मतलब उसका नंबर है, ये बोकारो पड़ता है, बोकारो विधानसभा, ये लिख दिया। इसके बाद हमने लिखा पी ओ, कैपिटल लेटर में पी ओ लिख दिया। इसके बाद हमारे पार्टी नंबर जो है सबसे लास्ट में है ज़ीरो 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 थ्री फाइव, तो लास्ट का थ्री फाइव हमने लिख दिया, लिख दिया। अब नीचे आते हैं, नीचे में अब क्या करना है, असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी का नंबर लिखना है, विधानसभा नंबर क्या है तो थ्री सिक्स लिख दिया। उसके बाद पार्टी नंबर क्या है थ्री फाइव, समझ गए। अब इसके बाद इसको हमने आगे लॉगिन पर क्लिक कर दिया, तो इस तरह से आता है। अभी फ़िलहाल मुझे यहाँ यही दिख रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो सिर्फ हमें मेल फीमेल टोटल वोटर्स दिखता है, है ना, और नम, number of votes at the rate eleven A M, ठीक है। यहाँ हम लोग जब 9 तारीख को 12 बजे से 2 बजे के बीच 12 बजे इसको ओपन करेंगे तो यहाँ हर 15 मिनट में चीज़ें बदलती जाएंगी और हम लोग इसमें भरते जाएंगे, समझ गए। हर 15 मिनट में चीज़ें बदलेंगी, फिर डालेंगे डाटा, फिर डालेंगे डाटा और सेव करते जाएंगे। यही प्रक्रिया हम लोगों को कल 12 बजे से 9 बजे के सॉरी 12 बजे से 2 बजे के बीच दोहरानी है।
तो सभी से गुजारिश है कि आप सभी प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स जो चुनाव प्रक्रिया में हिस्सा लेने वाले हैं, ट्रेनिंग ले रहे हैं, आप घर पर हों या फिर ट्रेनिंग में हों, आप बिल्कुल ज़रूर से ज़रूर इस एप्लीकेशन पर लॉगिन करें और डाटा भरने का काम करें। मतलब ड्राई रन जो कैंपेन है इसमें हिस्सा लें पीडीएमएस झारखंड एप्लीकेशन पर। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।